जय हिंद फ्रेंड्स, मैं Mukesh Singh आज फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल के Spunky Spoken English Classes में। और आज हम Past Indefinite या Simple Past को पूरे अच्छे से अंदर घुसकर सीखने वाले हैं। तो आइए बिना देरी किए सीधे टॉपिक पर आते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि इसे दो नामों से जाना जाता है, यानी Past Indefinite और Simple Past। और देसी स्टाइल में बता दूं, ये पास्ट टेंस के सबसे बड़े बड़े लड़के हैं। तो जब इनके पहचान की बात आती है तो जिस हिंदी सेंटेंस के लास्ट में, दूसरे सेंटेंस के नहीं, हिंदी सेंटेंस के लास्ट में या, ये, ये, या फिर या था, ये थी, ये थे, या ता था, ती थी, ते थे। ये ता था, ती थी वाला थोड़ा कम दिखता है क्योंकि ये ज़्यादा करके स्टोरी टेलिंग में यूज करते हैं। जैसे एक राजा था और वो आ, कुछ करता था, ऐसी जब स्टोरी बताते हैं तो वहाँ पे भी सेम टेंस का रूल काम करता है। तो अब इसके स्ट्रक्चर्स को समझते हैं, यानी कि जब सेंटेंस बनाने की बारी आएगी तो वहाँ पे, और ये यहाँ पे एक आपको फैक्ट बता दूँ कि इसमें सभी सब्जेक्ट के साथ सेम रूल काम आने वाले हैं। तो आइए बिना देरी किए इसको समझ लेते हैं। तो जब पॉजिटिव सेंटेंस फॉर्मेशन की बात आती है तो ऑल सब्जेक्ट के सब्जेक्ट के साथ वर्ब का सेकेंड फॉर्म, उसके बाद अदर वर्ड, एकदम सिंपल है। और बस सेकेंड फॉर्म का बस इतना ही रोल है। इसके बाद फिर जब निगेटिव बनाएंगे तो ऑल सब्जेक्ट प्लस did not या डिडंट या डिडिंट भी बोलते हैं, कैसे भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर अदर वर्ड। जब इंट्रोगेटिव की बात आती है, यानी जब क्वेश्चनिंग की बात आती है, तो वहाँ पे सबसे पहले डिड लगा देते हैं, फिर उसके बाद कोई भी सब्जेक्ट लगा देंगे, उसके बाद फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद अदर वर्ड, फिर क्वेश्चन मार्क। और बोलने के टाइम क्वेश्चन मार्क नहीं बोलना है, क्वेश्चनिंग का एक्सप्रेशन देना है। अब जब निगेटिव इंट्रोगेटिव की बात आती है तो वहाँ पे सबसे पहले डिड, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद अदर वर्ड, फिर क्वेश्चन मार्क। या फिर स्टार्टिंग में डिडंट लगा देंगे, उसके बाद सब्जेक्ट प्लस वी वन, उसके बाद अदर वर्ड, उसके बाद क्वेश्चन मार्क। जब डबल क्वेश्चन की बात आती है, यानी डब्ल्यू एच क्वेश्चन की बात आती है, तो वहाँ पे सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद डिड, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड, फिर क्वेश्चन मार्क। और जब डब्ल्यू एच निगेटिव की बात आती है तो वहाँ पे सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली के से कोई वर्ड रहेगा, उसके बाद did plus subject plus not plus verb का फर्स्ट फॉर्म, फिर अदर वर्ड, फिर क्वेश्चन मार्क। या फिर सबसे पहले W H plus didn't plus subject plus verb का फर्स्ट फॉर्म, फिर अदर वर्ड, फिर क्वेश्चन मार्क। अब जो है, अभी तक तो आपने मैथमेटिक्स पढ़ा, अब एक एग्जांपल लेते हैं और उसे अच्छे से समझ लेते हैं ये छः टाइप के सेंटेंस फॉर्मेशन के थ्रू। तो जैसे कि एक सिंपल हिंदी सेंटेंस ले लूँ, जैसे राम आम खाया, यानी कि बीते हुए समय में, पास्ट के किसी समय में जो समय बीत चुका है उस टाइम राम आम खाया या खाया था, या फिर कभी स्टोरी टेलिंग करनी हो तो खाता था, तो भी सेम सेंटेंस होगा। तो इसको अंग्रेजी में बोलेंगे राम एट अ मैंगो। अब जब निगेटिव बोलेंगे, जैसे राम आम नहीं खाया, तो इसको अंग्रेजी में बोलेंगे राम डिडेंट ईट मैंगो। जब इंट्रोगेटिव यानी कि जब क्वेश्चन करने की बात आएगी कि क्या राम आम खाया, तो वहाँ पे बोलेंगे did Ram eat a mango. और जब निगेटिव इंट्रोगेटिव की बात आएगी कि क्या राम आम नहीं खाया, तो उसे बोलेंगे did Ram not eat a mango, या फिर didn't Ram eat an mango. जब डब्ल्यू एच क्वेश्चन की बात आएगी, राम क्या खाया, तो इसे अंग्रेजी में पूछेंगे कि व्हाट डिड राम ईट. और जब डब्ल्यू एच निगेटिव की बात हो, यानी जब बोलना हो कि राम क्या नहीं खाया, तो इसे अंग्रेजी में बोलेंगे what did Ram not eat, या फिर व्हाट डिडंट राम ईट, ऐसे बोल सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स। अब लेकिन मेरे लिए अब आपको क्या करना है, ऐसे और भी बहुत सारे लंबे लंबे छोटे छोटे सेंटेंसेस खुद से बनाने हैं और उसको बोल करके प्रैक्टिस करना है, क्योंकि बोलने के लिए बोलना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव साबित होगी। और मैं ये भी आशा करता हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए होंगे और आगे इस वीडियो को और भी शेयर करके लोगों को बताएंगे कि भैया ये अच्छी अच्छी चैनल है, आप इसे सब्सक्राइब कर दो। तो thanks for watching friends, see you next video. Thank you, thank you so much.